इसके पहले आपने एक चीज़ पढ़ी, अब कुछ बातें पुरानी हम बात करेंगे, हम लेकिन पुरानी बातें कम से कम करेंगे, ठीक है। देखिए इसके पहले आपने पढ़ा कि जो इलेक्ट्रिसिटी होती है, ठीक है, चार्ज को आप स्टोर करते हैं कहीं पर, ठीक है, चार्ज लेते हैं और इसको स्टोर करते हैं। कैसे स्टोर करने का तरीका क्या था, तो आपने कैपेसिटर पढ़ा कि कैपेसिटर में हम चार्ज स्टोर करते हैं। कैसे स्टोर करते हैं, एक प्लेट लेते हैं आप, ठीक है, और प्लेट में आप कहीं से इलेक्ट्रॉन लेके आते हैं, जैसे यहाँ पर बाल जिनके होते हैं उनकी खोपड़ी में रगड़ते हैं, जिनके होते हैं, आप जिनके नहीं होते वहाँ कहाँ रगड़ेंगे, तो वहाँ पे फ्रिक्शन से करंट जो है इलेक्ट्रॉन आते हैं और इस प्लेट में जाके टच करा देते हैं और वो इलेक्ट्रॉन उसमें <clears throat> ट्रांसफ़र हो जाते हैं, ठीक है। जब दूसरा इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र कराते हैं तो पहले वाला इलेक्ट्रॉन उसको आंखें दिखाता है, पहले वाला इलेक्ट्रॉन उसको आंख दिखाता है, बंद, ठीक है। आपकी लंबाई बढ़िया तो वो जगह ठीक है आपके लिए, नहीं वैसे मतलब कोई फिक्स नहीं की हमने। अब जो लंबा, अब अब, अब देखिए इन लोगों को ये मानेंगे नहीं, अगर मैं कह दूँगा नहीं इनको आगे बैठा दे तो ये कहेंगे हाँ वहाँ ठीक है, जैसे कोई कहे हम अब तुम भी लंबे हो, ठीक है। तो जब आप दूसरा उसको चार्ज देते हैं तो पहले वाला चार्ज क्या करता है, उसको रिपेल करने की कोशिश करता है। भाई किसी कंडक्टर को आप जो है एक पॉजिटिव चार्ज दे दो और जब दूसरा पॉजिटिव चार्ज दो करोगे तो पहले वाला चार्ज क्या करेगा, उसको रिपेल करने की कोशिश करेगा। लेकिन हमको तो चार्ज को यहाँ पर रखना है, तो हमें इस चार्ज को इसके अंदर कैसे रखना पड़ेगा, इसको कंप्रेस करके इसके अंदर रखना पड़ेगा, यानी हमको कहीं ना कहीं उसको वर्क करना पड़ेगा। और अगर हम वर्क करते हैं तो वर्क एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाता है, क्योंकि साइंस कहती है अगर आपने वर्क किया है तो वो एनर्जी आपके अंदर स्टोर है, है मतलब है। फिजिक्स आप पढ़ रहे हैं, अगर आप घर में वर्क कर रहे हैं, देखिए इस समय आप नहीं वर्क कर रहे हैं, इस समय दिमाग इधर चल रहा है, ये फिजिक्स ऐसे चल रही है, ऐसे और ऐसे ट्रांसफर होकर उधर जा रही है, डायरेक्ट नहीं जा रही है, ठीक है। अगर डायरेक्ट जाएगी और वर्क करोगे तो ये एनर्जी स्टोर रहेगी और जब ज़रूरत पड़ेगी एग्जामिनेशन में उसमें ये काम आएगी। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये फिजिक्स कह रही है। तो हम क्या करते हैं, दूसरा जब चार्ज देते हैं तो पहले वाला चार्ज इसको रिपेल करता है, तो हम कैसे इसको चार्ज करते हैं, हम कंप्रेस करके इसके अंदर चार्ज को ठूंसते हैं, और जाओ चार्ज और इसको, इसको फिर और चार्ज और चार्ज और चार्ज, चार्ज है चार्ज। तो हमने क्या किया है, इसको चार्ज करने के लिए चार्ज को कंप्रेस करके हम ले आए, मतलब कंप्रेस करके हमने चार्ज पे वर्क किया है और उस चार्ज को इसके अंदर स्टोर किया है, तो वो वर्क इसकी एनर्जी के फॉर्म में स्टोर है, ठीक है। अब हमको जब ज़रूरत पड़ेगी तो जो हमने वर्क किया है इसको स्टोर करने में, वो एनर्जी हमारे काम में आएगी। फिर समझिएगा, एनर्जी को हम क्रिएट नहीं कर सकते, एनर्जी हम कहीं से पहले वर्क करते हैं, एनर्जी उसमें स्टोर होती, फिर वो वर्क में हम कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। पहले रात में दो बजे रात तक, तीन बजे रात तक पढ़े हैं, तब जाके आज पढ़ाते हैं, आज भी पढ़ना पड़ता है।
ठीक है, हमारे बिटिया कहती है कि आपको तो आता है, आप पढ़ते क्यों? हमको आप मेरी आदत है, पढ़ने दीजिए हमको। आप डैम में पानी इकट्ठा करते हैं, पहले पानी इकट्ठा होता है डैम में, उसमें हाइट होती है तो ऊपर जाना पड़ता है ना पानी को, तो पानी के पास कौन सी एनर्जी आ जाती है? पोटेंशियल एनर्जी आ जाती है। और जब आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप नल खोल देते हैं, वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। ठीक है, क्योंकि पहले आपने एनर्जी उसमें खर्च की है ना। अब माध्यम कोई भी हो सकता है, आप बाल्टी से लेकर के पानी जाओ, वहाँ टंकी में डालो, जा करके नीचे से ले जाओ, फिर टंकी में डालो, तब भी आप वर्क कर रहे हैं। आप मोटर से चढ़ाओ, लेकिन किसी न किसी ने वर्क किया है। तो यहाँ पर वर्क करके हमने एनर्जी स्टोर की है। लेकिन हमारी प्रॉब्लम ये है कि एनर्जी स्टोर की है पावर हाउस में, ज़रूरत हमारे घर में है। तो या तो घर में आप तैयार करो एनर्जी और खर्च करो, और या तो पावर हाउस से एनर्जी को यहाँ लेके आओ। एनर्जी स्टोर की है बैटरी में, पंखा चलना है कमरे का, तो बैटरी या तो यहाँ पंखे में घुसेड़ दो आकर के, यहाँ कमरे में रखो, या तो वहाँ से सप्लाई लेके आओ एनर्जी को। तो एनर्जी को लाने का तरीका क्या है? एनर्जी को लाने का तरीका ये है कि हम एक अपना जो सिस्टम है जहाँ हमको एनर्जी चाहिए, ठीक है, उसके और इसके बीच में एक तार लगा दें। भाई इलेक्ट्रॉन को कैसे लाया जाए? इलेक्ट्रॉन को लाने का तरीका ये तो है नहीं कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन को झुआ में भरा हो ऐसे ये ले, जैसे मिट्टी फेंकते हैं, एक तार लगा दें और एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर दें। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन हाई पोटेंशियल से, इलेक्ट्रॉन किधर चलते हैं? हाई से लो या लो से हाई? याद करने का तरीका मैं बता दूं, नहीं तुम्हें मालूम है कैसे बोल रहे हो, मालूम है तो हमें नहीं मालूम है, लेकिन मैं समझा रहा हूँ। बहने वाली चीज हमेशा हाई से लो बहती है। बहती कौन है? करंट, धारा। भाई जैसे मान पानी बहता है तो पानी बहते हुए जाता है, उसके बाद एनर्जी होती है। आप क्या करते हैं, रास्ते में टरबाइन लगा देते हैं, कुछ करते नहीं है, बहते हुए पानी के रास्ते में पंखा लगा दिया। अब सिंपल सी बात है, पानी बहेगा तो पंखे को बार बार वो घुमाएगा, ठीक है, तो पंखे को घुमाएगा तो पंखे, जब पंखा लगातार घूमेगा ऐसे, अब पंखा बनाना हमको आता नहीं, ऐसे जान, जानबूझ के बना रहे हैं। इसके आगे आपने एक कॉयल लगा दी है, कॉयल भी घूमेगा, और कॉयल को आपने मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रख दिया है, तो मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जब कॉयल घूमती है तो करंट जनरेट होती है। तो पानी घूमा, पानी ने पंखे को घुमाया और पानी आगे बह गया। पानी का कुछ कम नहीं हुआ है, केवल आपने उस एनर्जी को यूज़ किया है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन भी ऐसे चलते हैं। इलेक्ट्रॉन कैसे चलते हैं? आपकी बैटरी से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं और इस तरीके से चलते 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 जाके न्यूट्रल जा करके अंदर अर्थ में चले जाते हैं। ये इलेक्ट्रॉन के चलने का तरीका होता है। हम केवल ये करते हैं, जब इलेक्ट्रॉन चल रहे होते हैं, चल रहे होते हैं मतलब उनके अंदर क्या होती है, इसको बंद कर दो, एनर्जी होती है ना, तो हम यूज़ करते हैं उसकी एनर्जी का। कैसे यूज़ करते हैं? हम रास्ते में एक फिलामेंट लगा देते हैं, एक रेजिस्टेंस लगा देते हैं। अब उस रेजिस्टेंस के अंदर से जब इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो अल्टीमेटली रेजिस्टेंस का मतलब विरोध कर रहे हैं आप। भाई आपको मैंने बाइक दे दी, चलना शुरू किया, रास्ते में खूब कस के सड़क खोद दी। अब आप उस सड़क से निकलोगे तो क्या करोगे? सिस्टम को गरियाओगे।
यानी आप गुस्सा हो गए। तो वैसे ही इलेक्ट्रॉन जब निकलता है और रास्ते में रेजिस्टेंस देखता है तो क्या होता है, गुस्सा होता है, यानी वहाँ उसको एनर्जी ज़्यादा खर्च करनी पड़ती है। एनर्जी खर्च करने का मतलब क्या होता है, वहाँ पर वो फिलामेंट गर्म हो जाता है और हम क्या करते हैं, उसके ऊपर एक कांच का बल्ब लगा देते हैं और आपको लाइट मिलती है। तो यानी कि चलने के लिए इलेक्ट्रॉन को पूरा एक रास्ता चाहिए, इधर से बैटरी से आएगा और चल करके और बिल्कुल से जाएगा। आपने कभी, कभी कन्वे, कन्वेयर बेल्ट कहते हैं ना, कभी सुनी है कन्वेयर बेल्ट सुनी होगी ना, ठीक है, फैक्ट्री वगैरह में होती है, जैसे जहाँ पर वो, यहाँ पर एक बेल्ट लगी होती है, कन्वेयर बेल्ट, एक मोटर होती है, इसके ऊपर से एक बेल्ट ऐसे पास होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सामान रख देते हैं, वो सामान जाके यहाँ गिरा देती है और फिर वापस लौट के आ जाती है। इस बेल्ट को तोड़ दो बीच से तो काम करेगी नहीं करेगी। वही काम आपके इलेक्ट्रॉन में होता है कि जो दो तार होते हैं, एक फेस होता है, एक न्यूट्रल होता है। तो फेस से इलेक्ट्रॉन ऐसे चलते हैं और चल के अर्थ में चले आते हैं, फिर फेस में चलते हैं, अर्थ में चले आते हैं, ये अर्थिंग होती है, ये सिस्टम होता है, ठीक है। तो ये तो है इलेक्ट्रॉन के चलने का तरीका। देखिए अभी हमने कहा कि बहने वाली चीज़ हमेशा हाई लेवल से लो लेवल में बहती है, ठीक है। तो जैसे इलेक्ट करंट बहती है, धारा बहती है, मतलब पानी बहता है, वैसे इलेक्ट्रॉन बहते हैं, ठीक है, यानी करंट बहती है, इसीलिए उसको आपने नाम क्या दिया है, करंट। तो करंट हमेशा किधर किधर बहती है, ये ना करिए, हाई से लो बहती है। और आप जानते हैं जिधर करंट जाती है इलेक्ट्रॉन उसके चलने के अपोजिट चलते हैं। अब करंट बहती है हाई से लो, हाई बोले तो हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज कौन बहती है, करंट बहती है। और इलेक्ट्रॉन किधर चलती है, अब याद हो गया, इलेक्ट्रॉन किधर चलते हैं, लो से हाई चलते हैं। देखो रटने वाली बात ना करिएगा, हमने हम इसलिए बहने वाली चीज, जब आप हीट की बात करते हैं, हीट बहती है, हीट बहती है, इसीलिए हीट की यूनिट क्या मानी गई, कैलोरी मानी गई। हीट कैसे बहती है, हमने क्या किया, एक, एक रॉड लिया, मेटल का रॉड लिया, और यहां से हमने हीट का सप्लाई देना शुरू कर दिया, ठीक है, और मेटल के रॉड को इधर एक बर्तन के अंदर घुसेड़ दिया ऐसे, और बर्तन के अंदर हमने क्या किया, इस प्रकार से आइस क्यूब रख दिए, ठीक है, और इस रॉड में अलग-अलग जगह हमने थर्मामीटर लगा दिए। अब थर्मामीटर ऐसे होते नहीं, मैं ऐसे ही बता रहा हूँ, थर्मामीटर लगा दिए। तो जब यहाँ से हीट बहना शुरू हुई तो थर्मामीटर अपनी रीडिंग देना शुरू कर दिया, मतलब इसका 10 डिग्री हो गया, इसका 7 हो गया, इसका 6 हो गया, और ये बर्फ पिघलना शुरू हो गई। जैसे जैसे हीट देते जा रहे हो वैसे वैसे इसका थर्मामीटर का रीडिंग बढ़ती जा रही है। अब एक समय ऐसा आया, इसकी 50 हो गई, इसकी 40 हो गई, इसकी 30 हो गई, और ये बर्फ मान लिया 2 किलो पिघल गई, मान लेते हैं, ठीक है। इसके बाद हीट और आपने सप्लाई दी, लेकिन ये थर्मामीटर रीडिंग चेंज नहीं कर रहा है। तो थर्मामीटर रीडिंग नहीं चेंज कर रहा, मतलब क्या हुआ कि हीट फ्लो नहीं हो रही। ये ऐसा दिमाग हमारा चल रहा है कि हीट फ्लो नहीं हो रही है, लेकिन बर्फ तो पिघल रही है।
<coughs> बर्फ पिघल रही मतलब क्या हुआ, हीट तो फ्लो हो रही है। लेकिन हीट फ्लो कराने के लिए <coughs> इस मेटल का जो ये वाला एटम है, क्या ये यहाँ गया? जिस रॉड को आपने गर्म किया, मतलब लोहे का ये वाला रॉड किनारा गर्म हुआ है, इसको गैस पे रखा हुआ है, क्या ये वाला किनारा उठ के यहाँ गया है? उसने केवल हीट ट्रांसफर की है। तो हीट ऐसे चल रही जैसे बहती हुई चीज को ऐसे चली जा रही हो पानी की तरह। इसको स्टेडी स्टेट आपने पढ़ा होगा इलेवेंथ क्लास में, ठीक है। यानी हीट बहती है, इसलिए बहती है, इसलिए उसका यूनिट क्या माना गया, कैलोरी, इसलिए हीट की यूनिट। तो हीट बहती है तो कहाँ से कहाँ बहेगी, हाई टेम्परेचर से, पानी बहता है हाई प्रेशर से, हाई हाइट से, तो करंट हाई पोटेंशियल से। समझ में आ गई बात? तो ये तो हुई कि करंट की हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की ओर करंट बहती है, करंट बहती है। अब हम जानते हैं करंट जिधर बहती है इलेक्ट्रॉन उसके और पॉजिटिव चार्ज उसके अलोंग चलते हैं। तो अब आपको याद हो गया कि पॉजिटिव चार्ज किधर से किधर चलते हैं, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल, और नेगेटिव चार्ज लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल। तो ये तो कंसेप्ट है कि भाई हम जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ रहे थे तो उसमें हमने चार्ज डेवलप किया, चार्ज डेवलप करने के बाद हमने चार्ज स्टोर किया, स्टोर करना सीखा। स्टोर करने के लिए हमको मजबूरी ये थी कि चार्ज बड़ी बदतमीजी कर रहे थे, हमको अलग से वर्क करके उस चार्ज को स्टोर करना पड़ा था कैपेसिटर में। अब हमको चार्ज स्टोर हो गए, हमने वर्क किया यानी हमने एनर्जी दी और उस चार्ज में एनर्जी आ गई। अब हमको उस अपने कमरे में एनर्जी चाहिए, लाइट के फॉर्म में चाहिए, हीट के फॉर्म में चाहिए, पंखा चलाना है, बहुत सारे काम हमारे यहाँ होने, तो अपनी बैटरी से हमको यहाँ पर उसको लेके आना पड़ेगा। तो कौन लेके आएगा, इलेक्ट्रॉन पे वर्क किया था ना, पॉजिटिव चार्ज पे किया था, तो वही चार्ज लेकर के आएंगे, ठीक है। जब आएंगे कहेंगे हम दिया रहा है तुमका दस रुपया लाओ, जो एनर्जी दी थी वो लाओ, वही एनर्जी हमको वापस कर देंगे। और वापस करके उस तार के माध्यम से फिर चले जाएंगे कहाँ, बैटरी में या पावर हाउस में, जो भी जहाँ भी हो, वो तो पावर हाउस वाली बात बाद में पढ़ाई जाएगी, ठीक है। तो इसी को कहते हैं हम करंट, ठीक है। तो अब हम बात करने जा रहे हैं किसकी, इलेक्ट्रिक करंट की बात करने जा रहे हैं। अब बात हो रही है कि भाई इलेक्ट्रिक करंट क्या होती है। इलेक्ट्रिक करंट, करंट माने बहने वाली चीज, इलेक्ट्रिक करंट हम फ्लो कराने के लिए इलेक्ट्रॉन को फ्लो करा सकते हैं, फ्लो कराने के लिए हम पॉजिटिव चार्ज को भी फ्लो करा सकते हैं, ठीक है। देखिए इलेक्ट्रिक करंट कैसे दी गई, हमने क्या किया, किसी भी क्रॉस सेक्शन एरिया को हमने लिया, एक, एक, एक मेटल पीस लिया, ये इसका क्रॉस सेक्शन एरिया है। ये बताइए अगर मैं कोई मेटल पीस लेता हूँ, मेरे पास नहीं पड़ा होगा, मैं मान लेता हूँ ये मेटल पीस है, इसमें इलेक्ट्रॉन नहीं है क्या? अगर मैं मेटल मान लूँ, ये लोहे का टुकड़ा हम पकड़े हुए हैं, अब तुम लोग चूतिया बना रहे हो, प्लास्टिक की चीज़ को लोहा बता रहे हो, मान लेते हैं लोहे का टुकड़ा है, क्या इसमें इलेक्ट्रॉन नहीं है? क्या इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं है? है क्या करंट फ्लो हो रही है? नहीं हो रही। तो इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं तो क्यों नहीं फ्लो हो रही है? हो ये रहा है कि इलेक्ट्रॉन इसके इधर भी जा रहे हैं और इधर भी जा रहे हैं। अगर आप एक क्रॉस सेक्शन बना दोगे तो 10 इलेक्ट्रॉन अगर इधर गए तो 10 इलेक्ट्रॉन इधर गए। मान लिया इस वाले एक सेक्शन में 50 इलेक्ट्रॉन थे, इधर 100 इलेक्ट्रॉन है, तो हमने कहा 10 इधर गए, 10 इधर गए, 10 इधर गए, 10 इधर गए, तो नेट इलेक्ट्रॉन का फ्लो कैसा हो रहा है? जीरो। तो चूंकि रैंडम मोशन कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन, इधर उधर मूव कर रहे हैं, इसलिए करंट क्या है? जीरो। जब इलेक्ट्रॉन एक डायरेक्शन में चलना शुरू कर देंगे तो उसको कहेंगे करंट फ्लो हो रही है। तो लिखिए electric current, the rate of flow of charge, the rate of flow of charge in any conductor is known as electric current. The rate of flow of charge in any conductor through a cross section लिख दीजिए। The rate of flow of charge in a conductor through a cross section is known as electric current. किसी चालक में किसी अनुप्रस्थ काट से एकांक समय में जितना आवेश प्रवाहित होता है उसको हम वैद्युत धारा कहते हैं, इलेक्ट्रिक करंट। ठीक है, अब प्रॉब्लम यह है कि इलेक्ट्रिक करंट में आई से काहे इंडिकेट करो भैया, करंट की स्पेलिंग में तो कहीं आई आता नहीं, तो वो उसकी इंटेंसिटी होती है, उसकी ताकत होती है। हमने क्या किया, ये एक मेटल लिया और यहाँ पर एक क्रॉस सेक्शन बना दिया और यहाँ पर वाजपेयी जी को बैठा दिया कुर्सी डाल करके। हमको बताओ हर सेकंड कितने इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं? बोले साहब एक सेकंड में 10 इलेक्ट्रॉन निकले, अगले सेकंड में 20 इलेक्ट्रॉन निकले, 30 निकले, तो क्या हो रहा है, ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज़्यादा निकल रहे हैं, मतलब ज़्यादा ताकत करंट की हो रही है, करंट की ताकत बढ़ रही है। और ताकत को क्या कहते हैं? इंटेंसिटी कहते हैं। ज़्यादा इंटेंस करंट है, ठीक है, तो इसीलिए इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक करंट की वजह से यहाँ पर आई से इंडिकेट किया गया है। तो I is equal to क्या होगा? क्यू बाई टी। इसकी यूनिट क्या होगी? कूलाम पर सेकेंड, या दूसरी यूनिट क्या होगी इसकी? एम्पियर। क्या ये सही लिखी हुई है? हमने जो ये लिखा है एम्पियर, ये सही लिखा हुआ है? नहीं लिखा हुआ है सही, स्मॉल लेटर में लिखे जाएंगे तो इसको एम्पियर लिख सकते हैं। इसकी यूनिट हो गई एम्पियर। <coughs> नोट करते रहिए। तो this is the electric current. अब क्वेश्चन ये हुआ कि इलेक्ट्रिक करंट को स्केलर क्वांटिटी माना जाए या वेक्टर क्वांटिटी माना जाए। तो ये बड़ा लॉजिक, इलॉजिकल चीज़ है, लॉजिकल चीज़ थी कि भाई दिमाग लगाएं कि भाई करंट के लिए तो हमको एरो दिखाना पड़ता है। तो हमने इसके लिए एक बढ़िया सा फार्मूला लिखा। हमने कहा देखो, हम एक तार इधर से लेके आए, उसमें 8 एम्पियर की करंट फ्लो कराई, सुनिए ध्यान से, और दूसरा तार नीचे से लेकर के आए, उसमें 5 एम्पियर की करंट फ्लो कराई, ठीक है। दोनों तारों को यहाँ पर ज्वाइन कर दिया और यहाँ से हमने करंट को आगे बढ़ाया और यहाँ पे अपना एमीटर लगा दिया उस करंट को नापने के लिए, ठीक है। अब जरा वेक्टर की बात करते हैं। अगर आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा तो, कुछ लोग तो नहीं पढ़े होंगे, पढ़े हुए वेक्टर नहीं तुमने पढ़ा होगा, पढ़ा है वेक्टर। तो वेक्टर, अगर दो वेक्टर्स अपोजिट डायरेक्शन में मान लिया 8 और 5 ऐड किए जाएंगे तो इसका जो भी रिजल्टेंट होगा वो कितना होगा?
थ्री होगा, मालूम है ना, पक्का मालूम है ना, थ्री होगा। तो नियमतः है करंट कितनी होनी चाहिए? थ्री। लेकिन हमारा एमीटर क्या दिखा रहा था? थर्टीन एम्पियर दिखा रहा था, यानी ये वेक्टर एडिशन को फॉलो नहीं करता। ये हमने प्रैक्टिकली करके देखा, हम ये नहीं कहना चाहते थे कि करंट स्केलर क्वांटिटी है, हमने कहा प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं। तो ये वेक्टर एडिशन को फॉलो नहीं कर रहा था, इसलिए हमने क्या कहा कि current is a scalar quantity. तो एक नोट करके लीजिए, current is a scalar quantity because it is not following the vector addition rule. Current एक अदिश राशि है क्योंकि ये वेक्टर सम को फॉलो नहीं करती। <coughs> करंट एक अदिश राशि है क्योंकि ये वेक्टर सम को फॉलो नहीं करती। अदिश सदिश योग को, अरे वो उतना Hindi लिख लोगे कोई दिक्कत नहीं है, तुमको हमने अंग्रेज बना दिया है, ऐसा ना हो कि Hindi वर्ड ही भूल जाओ, ठीक है। जो हमने एक प्रैक्टिकली किया, हमने क्या किया, दो तार लिए, इधर देखिए, एक तार में हमने फाइव एम्पियर की, थ्री एम्पियर की करंट फ्लो कराई और एक तार में हमने फोर एम्पियर की करंट फ्लो कराई और दोनों को नाइन्टी डिग्री एंगल पर जोड़ दिया। तो वेक्टर एडिशन, अगर थ्री और फोर यूनिट के दो वेक्टर्स हैं, उन्हें नाइन्टी डिग्री पे ऐड करते हैं तो उनका रिजल्टेंट निकालने का तरीका क्या होता है? पहले आप फोर एम्पियर के लिए फोर सेंटीमीटर लंबी एक लाइन खींचिए, फिर जहां से इस वेक्टर का हेड खत्म होता है वहां से दूसरे वेक्टर की टेल स्टार्ट होगी, वहां से थ्री एम्पियर बोले तो थ्री सेंटीमीटर की लाइन खींचिए, तो जो रिजल्टेंट मिलता है वो कितना मिलता है, फाइव मिल, मिलना चाहिए, मिलता है वेक्टर में। लेकिन हमको जो करंट यहाँ मिली वो कितनी मिली, सेवन एम्पियर की मिली, यानी it is not following the vector addition rule. चूंकि वेक्टर एडिशन रूल को फॉलो नहीं करती इसलिए ये कैसी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी। इसको नोट कर लीजिए, ये एग्जाम्पल नोट कर सकते हैं आप, ठीक है। वो अपोजिट वाले में कंफ्यूजन हो जाएगा ना। तो चूंकि ये वेक्टर एडिशन को फॉलो नहीं करती इसलिए हमने इसको कहा कि ये स्केलर क्वांटिटी है। हाँ, देर क्यों होगी बच्चों जी, ऐसे ही आटा डालने गए थे, अभी लोग गेहूं डालने जाते तुम आटा डालने गए थे। अच्छा, चक्की से आटा लेके घर में डालने गए थे, हाँ बात सही। <coughs> समझ में आ गई बात, ठीक है। अब एक बढ़िया सी बात समझ लीजिए, रब करें, जिसकी जरूरत है नहीं, मैं हल्का सा बता देता हूं, नोट करके इसको लिख लीजिएगा। देखिए अभी हमने कहा जिधर इलेक्ट्रॉन चलते हैं करंट उसके अपोजिट चलती है। एक्चुअली में करंट कुछ होती नहीं है, जब इलेक्ट्रॉन चलते हैं ना, कभी आपने देखा हो, अगर देखा हो तो जब ये बड़े-बड़े गेम के शो होते हैं जो उनको इनॉग्रेशन किया जाता है उनका, तो कुछ प्रोग्राम किए जाते हैं, ठीक है। तो कुछ बच्चों को एक फ्लैग ले लेंगे और फ्लैग लेके कम से कम अपने सर के बराबर पे कम से कम हज़ार लड़का बैठा हुआ है। अब वो लड़का ऐसे बैठेगा कि वो फ्लैग बिल्कुल आपको वेव फॉर्म में दिखाई पड़ेगा। ऐसा कभी देखा आपने? छोड़ो। अच्छा, इलेक्ट्रॉन जब चलेंगे ना, जब ये इलेक्ट्रॉन अपनी जगह छोड़ेगा यहाँ पर, यहाँ कैविटी उत्पन्न हो जाएगी, ठीक है। फिर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से इधर आएगा, यहाँ कैविटी उत्पन्न हो जाएगी, तो आपको खाली जगह जो होती है ना वो चलती हुई नजर आती है। कभी आपने अगर कूलर का पंखा जो हल्का सा अंधेरे में होता है और हल्की सी लाइट जल रही हो और कूलर के पंखे को चलाइए तो शुरुआत में लगेगा कूलर पंखा उल्टा चल रहा है, ऐसा लगता है। क्यों? कूलर के तीन फैन है मान लिया, तो तीन पर है उसके। अब तीन पर जहाँ जहाँ है वहाँ तो अंधेरा है, वहाँ लाइट तो पड़ नहीं रही है, और यहाँ पर रोशनी है। तो जब ये चलना शुरू करते करेगा ना तो जहाँ से पर अपनी जगह छोड़ेगा वहाँ रोशनी हो जाएगी और जहाँ पहुँचेगा वहाँ अंधेरा हो जाएगा, तो आपको रोशनी दिखाई पड़ती है, उल्टा चल रही है। कभी हल्का सा डिम अंधेरा हो कमरे में और पंखा चलाइए स्टार्टिंग में, तो पंखा लगता है उल्टा चल रहा है। तो होता क्या है, जो पंखे के पर होते हैं उनके बीच की रोशनी होती है वो चलती है ऐसे। तो एक्चुअली इलेक्ट्रॉन जब चलते हैं ना तो जहाँ से अपनी जगह छोड़ते हैं वहाँ कैविटी उत्पन्न हो जाती है, वहाँ खाली जगह उत्पन्न हो जाती है, तो आपको खाली जगह नजर आती है चल, चलती हुई है। सब चलेंगे मतलब?
सर मतलब आगे वाला चल गया तो पीछे वाला।
अरे यार ये बताओ, चिपक के तो नहीं चलेंगे ना? आप जाओगे तो वहाँ जगह थोड़ी खाली होगी ना, एक सेकंड बाद एक माइक्रो दूसरा आएगा नहीं आएगा, थोड़ी जगह होगी ना। अब ये इंडिया तो है नहीं, खासतौर से आपका शहर तो है नहीं कि पिक्चर देखने जाएंगे तो अगर पचास लोग लाइन में लगे तो चिपक के जाते हैं, पहले हम पहुंच जाएं। क्यों? क्योंकि निरमा वॉशिंग पाउडर का एडवर्टीजमेंट भी देखेंगे, पैसा दिया है, चैनल इतना खुला हुआ है, मुंह घुसेड़ दिया अपना आगे घुसेड़ने के लिए, अब मुंह तो घुस गया, पेट घुस नहीं पा रहा है, अब बगल वाला भी कम नहीं देखा, मुंह गोले तेरी ऐसी तैसी और दाब दिया उसने, हाँ भाई जाओ ना, ना, हट गया, या तो, या तो मुंह भी नहीं निकल रहा। तो जब इलेक्ट्रॉन अपनी जगह छोड़ा होगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन आया होगा, तो थोड़ी, थोड़ा समय रहा होगा ना, तो यहाँ वो थोड़े मूवमेंट हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन चला भी खड़ा है, हाँ भाई साहब आओ तुम भी आओगे, वो तो सब चलेंगे चलेंगे। तो कैविटी हमको नजर आती है। एक नोटिंग समझ लीजिएगा, अभी हमने कहा कि जिधर पॉजिटिव चार्ज चलता है करंट उधर चलती है, जिधर पॉजिटिव चार्ज चलता है करंट उधर चलती है, ये हमने कहा ना, या यूं कहिए करंट की डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज चलता है। इसका एक निकनेम दिया गया है, उसको लिख लीजिएगा, इसको हम कन्वेंशनल करंट कहते हैं। इसको कौन सी करंट कहते हैं? कन्वेंशनल करंट कहते हैं, ठीक है। और जब इलेक्ट्रॉन चलते हैं तो इलेक्ट्रॉन जिधर चलते हैं, जैसे ये इलेक्ट्रॉन है, तो अगर इलेक्ट्रॉन इधर की ओर चल रहे हैं मान लिया, इसको मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन कह सकते हैं, motion of electron, motion of electron. तो करंट किधर चलती है? इलेक्ट्रॉन के चलने के अपोजिट डायरेक्शन में। तो ये जो करंट होती है इसको इलेक्ट्रॉनिक करंट कहते हैं। इसको जरा उस पेपर वेट लगा दो इसमें, इसको कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक करंट।
इलेक्ट्रॉनिक करंट, ठीक है। तो ये कोई ज़रूरत नहीं है इसकी, लेकिन बस याद करने के लिए, ये मोशन ऑफ पॉजिटिव चार्ज है, motion of positive charge, motion of positive charge. अगर पॉजिटिव चार्ज, हम प्रोटॉन नहीं कह सकते इसको, it is not proton. Positive charge बोले तो डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की कमी, नॉट प्रोटॉन, क्योंकि protons are not responsible for the flow of charge. Flow of charge के लिए प्रोटॉन जिम्मेदार नहीं होते, ठीक है। अब जरा समझिएगा कुछ बातें और। अब करंट कितने टाइप की होती है, टाइप्स ऑफ करंट के बारे में बात कर लेते हैं। टाइप्स ऑफ करंट, करंट का मतलब rate of flow of charge, rate of flow of charge मतलब चार्ज हर सेकेंड किसी क्रॉस सेक्शन से कितना निकल रहा है, यानी कि करंट ज़्यादा है नहीं इलेक्ट्रॉन ज़्यादा चल रहे हैं, या ज़्यादा तेज चल रहे हैं या ज़्यादा संख्या में चल रहे हैं, दोनों बातें सही हैं, ठीक है। देखिए एक तो होती है आपकी डायरेक्ट करंट। कभी आपने देखा किसी सिस्टम में टाइम के साथ साथ आपने करंट नापी तो आपको एक फिक्स करंट मिलती है, जिसको हम क्या कहते हैं, डायरेक्ट करंट, जहां जिसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है, हमेशा फिक्स रहती है। इसको डीसी करंट कहते, कहते हैं, जो कि आपकी बैटरी देती है। डीसी करंट आपकी बैटरी देती है, ठीक है। दूसरी डीसी ही कह सकते हैं। डीसी का मतलब देखिए इलेक्ट्रॉन एक ही डायरेक्शन में चल रहे हैं, ठीक है। इसको कहते हैं वेरिएबल करंट। वेरिएबल करंट नाम से ही लग रहा है, जिसकी वैल्यू चेंज होती रहे। भाई मान लिया इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं, एक सेकंड में दस इलेक्ट्रॉन निकले, अगले सेकंड में पांच ही इलेक्ट्रॉन निकल पाए, क्यों? बैटरी लो हो गई, बैटरी धक्का नहीं दे पा रही है, लेकिन चल तो उसी डायरेक्शन में रहे ना, तो है डीसी ही करंट, लेकिन उसकी वैल्यू टाइम के साथ साथ चेंज हो रही है, तो ये आपकी वेरिएबल करंट है। तीसरे टाइप की करंट है जिसको आगे पढ़ेंगे, अल्टरनेटिंग करंट। अल्टरनेटिंग करंट, इसकी डायरेक्शन भी इलेक्ट्रॉन की बदलती रहती है, तो ये करंट जो होती है वो इस टाइप की होती है, मतलब इलेक्ट्रॉन इधर जाएंगे वापस जाएंगे, ठीक है। ये हमारे किसी काम की ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन हमारे लिए, हमारे घर तक पहुंचाने में ये इसका बड़ा योगदान है। शुरुआती दौर में जब करंट की खोज की गई होगी उसमें डीसी करंट का बोलबाला था, ठीक है, और डीसी करंट के जो, अ, सप्लायर थे सबसे ज़्यादा वो एडिसन साहब थे। डीसी करंट में एक दिक्कत हुई होती है कि बैटरी से जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा वो इलेक्ट्रॉन पूरे सर्किट में होता होता पूरा लौट के बैटरी में जाएगा, मतलब बैटरी से निकलेगा, आपके पूरे घर में रोटेट करेगा जहाँ जहाँ उसको जाना है, और लौट के वहाँ जाएगा, और फिर वहाँ चार्ज होगा, फिर उसको एनर्जी मिलेगी बैटरी द्वारा, बैटरी फिर उसको जैसे कन्वेनर, कौन, कन्वेयर बेल्ट कहते हैं, उसी तरीके को धक्का मार के ले जाएगी। लेकिन मजबूरी आती है कि जब हम बैटरी से इलेक्ट्रॉन को लेके आएंगे तो रास्ते में तो बल्ब जल रहा है, सभी इलेक्ट्रॉन बल्ब के माध्यम से जाएंगे, तो बल्ब पहले एनर्जी चूस लेगा, फिर आगे मोटर लगा दी हमने, तो मोटर तक पहुंचते पहुंचते इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कम हो सकती है, ठीक है। तो ये हमें कन्वीनियंट नहीं था घर में हर जगह ले जाने के लिए, ठीक है, उसके लिए हमको एसी बनानी पड़ी। तो एसी में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन आपके घर तक नहीं आता है, अपनी जगह पे ही वो ऑसिलेट करता रहता है और एनर्जी को दूसरे इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करता रहता है, ठीक है। तो ये एनर्जी हमारे घर तक आसानी से पहुंच जाती है कि एक तो आपस में कोलिजन नहीं होता। भाई जब बैटरी से 2000 इलेक्ट्रॉन निकलेंगे और पूरे सर्किट में घूमेंगे तो तार के माध्यम से जाएंगे तो आपस में कोलिजन भी तो होगा उनका, तो एनर्जी लॉस भी होगी। तो मेन ये तीन प्रकार की होती है। एक और होती है, इसको इंस्टेंटेनियस करंट कहते हैं। इंस्टेंटेनियस करंट मतलब जो करंट बहुत शॉर्ट टाइम के लिए होती है, जैसे कहीं स्पार्किंग हुई या बिजली गिरती है एकदम से, जैसे बादल चमके और एकदम से बिजली गिरी, तो इंस्टेंटेनियस करंट, उसको ट्रांजिएंट करंट भी कहते हैं। तो बहुत rate of flow of charge small होता है, इसको D Q by D T कहते हैं। आपने इलेवेंथ पढ़ा होगा, जब डी की हम बात करेंगे तो बहुत स्मॉल टाइम इंटरवल में जो चार्ज फ्लो होता है उसको हम इंस्टेंटेनियस करंट या ट्रांजिएंट करंट भी कहते हैं, ठीक है। वो इंस्टेंटेनियस को Hindi में इंस्टेंटेनियस भी लिखेंगे, तात्क्षणिक धारा आप लिख सकते हैं, ठीक है। ये आपकी दृश्य धारा है, ये परिवर्ती धारा है, ये आपकी अल्टरनेटिंग धारा है, है? हाँ, वाई एक्सिस पे आई दिखा दो, ये आई है, तो ये समझ में आ गई होगी बात, ये तो आगे सब पढ़ाया जाएगा आपको, ठीक है। अब आते हैं current density. Current density, current per unit area is known as current density. Next है करंट डेंसिटी। करंट डेंसिटी को जे से इंडिकेट करते हैं, इसको कहते हैं करंट पर यूनिट एरिया। एकांक क्षेत्रफल में बहने वाली धारा को करंट डेंसिटी कहते हैं। Rate of flow of charge in unit area is known as current density, इसको करंट डेंसिटी कहते हैं। और करंट डेंसिटी कैसी यूनिट होती है? जे जो है वो वेक्टर क्वांटिटी होती है, वेक्टर क्वांटिटी होती है। अब आपको अजीब लग रहा होगा कि करंट हमने कहा स्केलर क्वांटिटी होती है और वही करंट यूनिट एरिया में फ्लो हो रही है तो वेक्टर क्वांटिटी कैसे हो गई? आपको याद होगा जब गॉस थ्योरम पढ़ाई गई थी तो आपको एरिया बताया गया था वेक्टर क्वांटिटी है। एरिया कैसी क्वांटिटी है? इसकी दिशा किधर होती है? एरिया की दिशा किधर होती है? किसी सरफेस के परपेंडिकुलर नॉर्मली आउटवर्ड होती है। तो एरिया एक वेक्टर क्वांटिटी है। अगर आपको एलेवेंथ में या वेक्टर कहीं पढ़ा हो तो आपने पैरेललोग्राम का एरिया पढ़ा होगा। अगर किसी पैरेललोग्राम की ये साइड्स ए और बी हैं तो इसका एरिया क्या होता है? ए क्रॉस बी। तो एरिया कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है। तो करंट डेंसिटी कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी। इसे सिद्ध करने जा रहे हैं कि कैसे वेक्टर क्वांटिटी, जरा समझने की कोशिश करिएगा। हमने एक मेटेलिक वायर लिया, एक मेटेलिक वायर लिया और हमने यहाँ पे एक क्रॉस सेक्शन ले लिया, ठीक है। वायर पतला भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है, मोटा भी हो सकता है। पतला है तो क्रॉस सेक्शन छोटा होगा, बड़ा है तो क्रॉस सेक्शन बड़ा होगा, ठीक है। आपसे हमने कहा बताइए यहाँ से पर यूनिट एरिया कितनी करंट फ्लो हो रही है। आपने देखा पूरी एरिया में से एक हज़ार इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं पर सेकेंड, तो एक हज़ार इलेक्ट्रॉन या एन इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, तो N electron multiplied by charge of electron, तो ये आ गया एक सेकेंड में फ्लो होने वाली चार्ज। इसी को तो करंट कहते हैं, इसी को करंट कहते हैं ना। और आपने इसको यानी इसको हमने आई कह दिया और इसको किससे डिवाइड कर दिया? एरिया से। तो इतनी एरिया से पास होने वाले करंट को इसकी एरिया से डिवाइड कर दिया। अब बताओ यहाँ से मान लेते हैं कि पचास इलेक्ट्रॉन सत्तर इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, अगर इस सरफेस को, ये वाला सरफेस ऐसे मोड़ दें हम इतना, ये वाली एरिया ऐसे हम ले आए, ऐसे ले आए, क्या इसकी वैल्यू चेंज हुई है? एरिया कम हो गया है? भाई आप सीधे खड़े हुए हैं और ऐसे हो गए आप, तो क्या आपका एरिया कम हो जाएगा? एरिया उतना ही है ना। तो क्या इस पूरी एरिया से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं? अगर मैं कहूँ कि इस वाले से कितने इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, तो आप कहेंगे साहब केवल इतने इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, इतनी एरिया से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं। इस वाले पार्ट में से जो इतना पार्ट बचा है, इतना इलेक्ट्रॉन निकला कि ये वाला पार्ट अलग हो गया। अगर ये एंगल थीटा है तो आप जानते हैं इस एरिया का जो ये थीटा वाला कंपोनेंट कितना होगा, ए कॉस थीटा। तो अब आपकी करंट किससे निकल रही है? इस वाले कंपोनेंट से निकल रही है, जिसको कि प्रोजेक्शन कहा जाता है, प्रक्षेप कहा जाता है। यानी एरिया को चेंज करने से आपकी करंट डेंसिटी की वैल्यू चेंज हो रही है ना, जिसका मतलब एरिया कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, तो करंट डेंसिटी भी वेक्टर क्वांटिटी है। इसकी यूनिट क्या होती है बता जरा, एम्पियर पर मीटर स्क्वायर। तो लिखिए, ये मत बनाइएगा, जरूरत इसकी है नहीं, इसलिए ज़रूरत नहीं है तो नहीं है।
ये किताब, ये बुक उधर रख दो, उधर बेड पे रख दो उधर। अब थोड़ी सी कहानी, उस कहानी को ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले यहाँ पर आएगा mean free path. Mean free path, माध्य मुक्त पथ, उसको कहते हैं माध्य मुक्त पथ। mean free path क्या होता है, जरा समझने की कोशिश करिए। जब इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं तो इनका आपस में टक्कर होता है, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन गया, इससे टकरा गया, तो को टकराने का मतलब ये नहीं होता है कि आपस में टकरा ही जाओ। आपको कोलिजन पढ़ा हुआ है इलेवेंथ क्लास में, तो वहाँ दो बॉडी को टकराने को भी कोलिजन कहते हैं और एक बॉडी के रास्ता काट जाने को भी कोलिजन कहते हैं। जैसे कोई आप जा रहे एकदम से कोई आया और आपके पास ऐसे गुजर गया, ले हो गया वो, आपसे टकराया वो, तो कहीं जैसे कर रहे थे और गिर गया, पता चला, वो भी कोलिजन होता है। इलेक्ट्रॉन प्रैक्टिकली से नहीं टकरा सकता ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को रिपेल करते हैं। तो जैसे ही इससे टकराएगा, हम तो कोलिजन ही कहेंगे ना, जैसे इससे टकराएगा रास्ता अपना चेंज कर देगा। तो क्या जरूरी है इतनी ही दूरी पे कोई इलेक्ट्रॉन हो? हो सकता है ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से जाके यहाँ टकरा गया, यहाँ से जाके यहाँ टकरा गया, यहाँ से जाके यहाँ टकरा गया, तो हर एक टक्कर के बाद इसकी दूरी चेंज हो रही ना, पाथ चेंज हो रहा है ना। तो दो टक्कर के बीच का जो एवरेज पाथ होता है उसको हम क्या कहते हैं? Mean free path. The average distance travelled by electron in two successive collision. तो लिखिएगा the average distance travelled by electron, the average distance travelled by electron in two successive collision, दो क्रमागत टक्करों के बीच चली गई औसत दूरी को माध्य मुक्त पथ कहते हैं। नहीं, इंग्लिश में मत ये Hindi लिख लीजिएगा। एक स्टूडेंट लिखता था, जब दो क्रमागत लिखता ऐसे लिखता दो क्रमागत, तो मैं बगल से निकला, मैंने कहा ये तो Hindi बोला अंग्रेजी भी लिख रहा, देखे तो देखा जाए Hindi को इंग्लिश में लिख रहा था। तो the average distance travelled by electron in two successive collision is known as mean free path. <coughs> Mean free path denoted by lambda, इसको लैम्डा से डिनोट करते हैं, ठीक है। दूसरा आता है relaxation time. Relaxation time, श्रांतिकाल, क्या कहते हैं इसको Hindi में? श्रांतिकाल, श्रांतिकाल, इसकी Hindi जानना जरूरी है। relaxation time, नाम से लग रहा है टक्कर को रिलैक्स कर रहे होंगे। आपने दो हीरो को लड़ते हुए देखा होगा, वो जब लड़ते तो ये तो हारते नहीं एक दूसरे से, और लड़ेंगे ऐसे ऐसे टकराएंगे, ऐसे ही लेट गया, थोड़ी देर तक अपना रिलैक्स हुए, फिर दोनों एक साथ खड़े हुए, जैसे ऐसे खड़े होते हैं उसको ऐसा लगता है स्प्रिंग लगी हो, फिर लड़े। अब बाद में वो चिन्ह दिखाई पड़ा, अरे ये चिन्ह तुम्हारे कहाँ से आ गया, हमारे भी इस चिन्ह है, अच्छा जब अम्मा मरी थी तब पता चला बाद में भाई निकल आए। नहीं, तो दो टक, दो, दो हीरो टकराते हैं तो थोड़ा सा रिलैक्स करते हैं ना, तो दो कोलिजन के बीच में कुछ टाइम लग रहा होगा ना, तो दो कोलिजन के बीच में जो एवरेज टाइम होता है उसको हम क्या कहते हैं? Relaxation time. तो लिखिएगा the time interval between two successive collision, the average time interval, the average time interval between two successive collision is known as, is known as relaxation time, is known as relaxation time, denoted by tau. अब ये नहीं कहना साहब टाउ को, तो अब टाउ का इंडिकेशन हो सकता है कहीं और भी हो, ठीक है। अब टाउ का मतलब ये थोड़ा हम, हमारे कुत्ते का नाम बादशाह है, अब बादशाह रखें तो अकबर थोड़े होते हैं, <laughs> कुछ भी हो सकता है। अब हम ए पी वाजपेयी नाम में तो हो सकता है ब्रिटेन में कुत्ते के नाम में भी वाजपेयी हो, जैसे हम लोग टॉमी वामी रखते हैं, तो ऐसा नहीं एपी मतलब मास्टर ही होता है, कुत्ता भी हो सकता है, ब्रिटेन में हो सकता है। तो लिखिए the average time interval between two successive collision is known as relaxation time, relaxation time, ठीक है। देखिए थोड़ा टाइम घर पे दीजिएगा आप लोग, क्योंकि यहाँ पर दिक्कत यह है कि कुछ दिखता नहीं। हम विजुलाइज करेंगे ज़रूर, लेकिन हम इलेक्ट्रॉन को दिखा के ये देखो इलेक्ट्रॉन है, इसकी आंखें, ये देखो गुदगुदा दिया, हंस रहा है, ऐसा नहीं दिख सकता ना वो। हाँ दिखेगा अगर कहीं तार छू जाए तो ज़िंदगी भर याद रहेगी, एक बार इधर से निकलेंगे तो इलेक्ट्रॉन हमसे मिला था, बड़ा ताकतवर होता है। तो ये तो अलग की बात है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान से घर में पढ़िएगा। अब लिखिए drift velocity, drift velocity ये थोड़ा टेक्निकल चीज़ है, ये समझ में कम आती है और समझाने में भी कम आती है। drift velocity अनुगमन वेग, अनुगमन वेग लिखिए drift velocity. जरा drift velocity का मतलब समझिएगा, मतलब समझ में आ जाएगा। लंच के समय छुट्टी होती है, एकदम से आप सड़क, सड़क पे नहीं आते, मतलब फील्ड में आ जाते हैं, ठीक है। क्या कर रहे होते हैं पता ही नहीं क्या कर रहे होते हैं, ओ इधर उधर कर रहे होते हैं, नहीं सब रैंडम इधर उधर मूव कर रहे होते हैं, ठीक है। एकदम से प्रिंसिपल निकले तो एक तो होता है निकले होंगे, एक तो ये होता है, और एक होता है प्रिंसिपल साहब, सब एक डायरेक्शन में थोड़ा सा मूव किए, इसे कहते हैं drift velocity. समझ में आई नहीं समझ में आई?
डायरेक्शन में
हाँ नहीं, मूवमेंट वैसे ही हो रहा है, मतलब जा जा ऐसे ही रहे सब, लेकिन थोड़ा सा मूव कर गए, जा ऐसे रहे थोड़ा सा मूव कर गए। दूसरी तरीके से समझिएगा, किसी भी मेटल में इलेक्ट्रॉन रैंडम मोशन शो करता है, इधर उधर जिगजैग मोशन करता है, तो ऑन एवरेज उसकी वेलोसिटी क्या होती है? जीरो होती है। ऑन एवरेज तो जीरो मानी जाएगी ना, जबकि उसकी velocity ten to power five के ऑर्डर की होती है, वैल्यू कहीं लिखी होगी, उसकी वेलोसिटी टेन टू पावर फाइव के ऑर्डर की होती है, मतलब इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख एक लाख किलोमीटर पर सेकंड के आसपास या मीटर पर सेकंड है। एक लाख नहीं, ऐसा कुछ खास बने, इलेक्ट्रॉन है, ये कुछ भी कर सकते हैं। आप कल्पना करिएगा जब हम बोल रहे हैं तो स्पीड ऑफ लाइट से चलते हैं, स्पीड ऑफ लाइट से one, one upon one thirty seven times होती है, और जब हम बोल रहे होते हैं तो यहाँ से आठ हज़ार किलोमीटर दूर ऑस्ट्रेलिया में बैठा स्टूडेंट हमारी बात तत्काल सुन लेता है, लाइट के रफ्तार से जाती है हमारी साउंड, ठीक है। अब कल्पना करिए कि लाइट से one upon one thirty seven time तो बहुत ज़्यादा स्पीड कम नहीं रही होगी ना, तो इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। तो देखिए इलेक्ट्रॉन यहाँ पे था, ठीक है, अब इसका रैंडम इसे ऐसे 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 मूवमेंट हो रहा बार बार, एकदम से बना नहीं पाएंगे, ठीक है, और बाद में फिर यहाँ के मिल रहा है। हमने जैसे बैटरी लगाई, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन क्या करता है, ऐसे ऐसे मूव करेगा, यहाँ आके रुक गया। कितना मूव किया, इतना। स्पीड इसकी बढ़ी पाँच किलो, पाँच मीटर पर सेकेंड, पाँच मीटर पर सेकेंड। पहले कितनी थी, लाखों में थी, और लाखों में वैसे ही है, ऐसे रोटेट किया लेकिन हल्का सा बढ़ गया यहाँ पर। अब जब एक करोड़ इलेक्ट्रॉन एक तरफ खिसक रहे हैं, थोड़ा सा खिसक रहे हैं, तो आपको जब बल्क में देखोगे तो काफ़ी कुछ नजर आएगा। नहीं समझ आई बात?
पहले वहाँ मिला था थोड़ी देर आगे
थोड़ा आगे चल बढ़ गया, मतलब पहले वो मूवमेंट करके यहीं पर आ रहा था बार बार, अब थोड़ी देर बाद यहाँ पर आ गया, अब यहाँ से मूवमेंट करेगा और यहाँ पहुंच गया एक सेकंड बाद, ठीक है, तो थोड़ा आगे बढ़ रहा है, मतलब अपनी जगह पे वो रोटेट कर रहा है ऐसे ऐसे, लेकिन आगे बढ़ता जा रहा है। नहीं समझे? जैसे सेना आपने देखा, सैनिक चल रहे हैं अपना कदम ला के एक तरफ, वो तो एक ही डायरेक्शन चलते हैं, और एकदम से एक तरफ वो ऐसे घूम गए, तो एकदम से जो घूमे एक साथ, तो आपको बिल्कुल लगेगा ना एकदम से चेंज हुआ, जबकि सैनिक तो एक ही घूमा, लेकिन वो बल्क में घूमे ना एक। तो चूंकि ये इलेक्ट्रॉन तो एक है, अब एक कल्पना करिए यहाँ पर एक हज़ार इलेक्ट्रॉन है या पचास हज़ार इलेक्ट्रॉन है, और पचास हज़ार इलेक्ट्रॉन सब आके यहाँ मिल रहे हैं, और एक सेकंड बाद आपने जैसे बैटरी लगाई पचास हज़ार घूम घाम के यहाँ पहुँच गए, इतना डिस्टेंस कवर किए, तो ये drift velocity है। यानी किसी भी मेटल में इलेक्ट्रॉन्स रैंडम मोशन शो करते हैं, तो एवरेज वेलोसिटी उनकी क्या होती है, जीरो। लेकिन अगर हम उस मेटेलिक वायर को किसी बैटरी के टर्मिनल से जोड़ दें, तो बैटरी की टर्मिनल क्या करता है, उस वायर के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप कर देता है, तो इलेक्ट्रॉन एक डायरेक्शन में एक बहुत स्मॉल वेलोसिटी उसको मिल जाती है। उस वेलोसिटी को हम क्या कहते हैं, drift velocity कहते हैं। ये वाली जो वेलोसिटी रैंडम है वो नहीं खत्म हुई, वो है सही है, ठीक है, लेकिन मतलब वो होता है ना, जैसे आपको करंट फ्लो करानी है, अब हम, हमें आपसे काम कराना है और आप चिलबिलिया कर रहे हैं, इधर उधर दौड़ धूप रहे हैं, तो हमने लेके जूता खड़े हो गए, जाना तो पड़ेगा तुम्हें, तो आपने बोझा लादा और ऐसे ऐसे घूम रहे थे, वाजपेयी जी थोड़ा बढ़ गए, अच्छा, और फिर इधर उधर घूमे, फिर देखा था थोड़ा और आगे बढ़ गए, तो ये drift velocity हो रही है। तो हमें उससे मतलब नहीं कि आप इधर उधर कहाँ रोटेट कर रहे हैं, आपको आगे सामान ले जाना है, वही इलेक्ट्रॉन करता है। समझ में आ रही बात नहीं आ रही? तो किसी है जब एक डायरेक्शन में सब चल रहे हैं, सेम वेलोसिटी चल रहे हैं, तो कोलिजन कैसे होगा? आप एक करोड़ लोग हैं, एक तो आपस में रिपेल करते हैं एक दूसरे को, ठीक है, वो ऐसे ही कोलिजन नहीं करेंगे, ये छू ना लेना हमको, पसीना है तुम्हारे। कभी आप बस में बैठिए और बस में जेंट्स बगल में बैठा हो, कोलिजन होता है? गर्मी में अपना रुमाल लगा लेंगे बीच में, भाई साहब थोड़ा उधर रखिए, तो इलेक्ट्रॉन वैसे ही इलेक्ट्रॉन को रिपेल करता है, छू छूना पसंद नहीं करता है, ठीक है। और प्रोटॉन बैठा हो, आराम बैठ जाइए, उसमें कोलिजन कोई दिक्कत बात नहीं, पसीना नहीं लगता है। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन मिल जाए, पॉजिटिव चार्ज मिल जाए, कोई दिक्कत नहीं। तो एक तो वैसे कोलिजन नहीं होता है, आपस में वो एक डिस्टेंस मेंटेन रखते हैं। और फिर एक अरब इलेक्ट्रॉन एक साथ एक डायरेक्शन में एक वेलोसिटी चल रहे हैं, तो कोई किसी को सुपरसीड नहीं कर रहा है, ठीक है, तो कोलिजन नहीं होता है। ये नेचर में भी नहीं होता है कोलिजन, होता है? कभी आप बस में जाइए, वाजपेयी जी अगर बगल में अब हो जाए तो फिर समझ गए ना, <laughs> समझ गए, हो गए। देखिए इन एनी मेटल, देखिए drift velocity की definition, in any metal the electrons move in random motion, the electrons move in random motion, the electrons move in random motion, so the net current in the, अभी हम लिखवा रहे हैं, so net current is in the metal wire is zero, so the net current in the metal wire is zero, metal wire is zero, metal wire is zero. If we join the ends of the metallic wire, if we join the ends of a metallic wire with a terminal of a battery, with a terminal of a battery, then a potential difference is set up, a potential difference is set up, and electrons move in one direction with a small velocity. An ele-, electron moves in one direction with a small velocity. क्या, क्या छूट गया? If we join the ends of the metallic wire with the ends of a battery, bat-, terminal of the battery, then a potential difference is set up. Then the potential difference is set up.
is set up and electrons move in one direction with a small velocity known as drift velocity, known as drift velocity. इसी को हम drift velocity कहते हैं, denoted by V small d, V D, denoted by V D. आप लिख लीजिएगा, किसी भी, लिखिए, किसी भी चालक तार में इलेक्ट्रॉन इधर उधर अनियमित रूप से गति किया करते हैं। किसी भी चालक तार में इलेक्ट्रॉन इधर उधर अनियमित रूप से गति किया करते हैं, सो तार में नेट धारा जीरो होती है। तार में नेट धारा का मान जीरो होता है। यदि तार के सिरों को, सिरों को एक बैटरी के टर्मिनल से जोड़ दिया जाए, तो तार के सिरों को एक बैटरी के टर्मिनल से जोड़ दिया जाए तो इलेक्ट्रॉन्स पे एक बल लगने लगता है और वे एक दिशा में एक नियत वेग से चलने लगते हैं, जिसे अनुगमन वेग कहते हैं, जिसे drift velocity कहते हैं। समझ में आई बात? तो यहाँ तक बात हो गई। अब इसके बाद इलेक्ट्रॉन चलेंगे, करंट फ्लो होगी। फिर मैं बता दूं, मतलब ये है कि आपको मैंने एक सामान, आप इलेक्ट्रॉन है, बहुत बंचड़ हैं, इधर उधर मूवमेंट क्या करते हैं, काम वाम कुछ नहीं करते हैं, हमने आपको एक सामान दे दी, ले जाना है यहाँ से, ठीक है, आप मतलब कई लोग आप हैं, ठीक है, और आप ले जाना चाहते हैं, लेकिन आप क्या करते हैं, सामान तो लाद लेते हैं लेकिन इधर उधर घूमना नहीं बंद करते, और जब हमको देख लेते हैं थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं। तो धीरे धीरे क्या होता है कि हर सेकंड में जितना आप आगे बढ़ोगे अल्टीमेटली सामान तो पहुंच जाएगी ना अपनी जगह पे, तो करंट तो फ्लो हो जाएगी। अब आप कल्पना करिए कि एक अरब लोग हैं पूरे, कि नहीं एक अरब तो इंडिया में है, डेढ़ अरब पूरे वर्ल्ड में, अगर सभी लोग केवल एक स्मॉल वेलोसिटी एक साथ एक तरफ खिसक जाएं तो पृथ्वी अपनी जगह थोड़ी बहुत खिसक जाएगी, ये स्थिति है। अगर आतंकवादियों को मालूम हो जाए तो ससुरे सबको इकट्ठा करके कहें खिसको एक तरफ, पता चला <laughs> अगर ये मालूम हो जाए तो पता चला कि एक हाईटेक सिस्टम ले लें कि सब, सब आतंकवादी पूरे वर्ल्ड में फैल जाएंगे, सब आदमियों को, और ग्यारह बजे सबको एक तरफ खिसका देंगे, लेके जूता खिसका दिया तो मार डालेंगे, नहीं तो पता चला अगर, अगर, अगर ऐसा हो जाए तो कर भी देंगे। तो इसको drift velocity कहते हैं। समझ में बात नहीं आई? तो यानी कि रैंडम मोशन नहीं बंद करते इलेक्ट्रॉन, लेकिन चूंकि कई संख्या में, और देखिए चार्ज कितना होता है, एक कूलाम चार्ज मालूम कितना होता है? नहीं मालूम, सुनिए ध्यान से, एक कूलाम चार्ज, एक कूलाम चार्ज अगर एक मेटल से दूसरे मेटल में ट्रांसफर करना है और हर second ten to power nine electrons transfer हो रहे हैं, एक अरब इलेक्ट्रॉन, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ अरब, एक अरब इलेक्ट्रॉन कर रहे हैं तो दो सौ साल बाद ये ट्रांसफर हो पाएगा। इसको केवल ट्रांसफर होने दो सौ साल लग जाएंगे। अब कल्पना करिए कितना ज़्यादा एक वैल्यू होती है एक, एक कूलाम की, ठीक है। तो इसको पढ़ के आइएगा, नई चीज़ तो नहीं है लेकिन दिखती नहीं है बिल्कुल, ठीक है, ठीक, थैंक यू।